नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आपके इस चैनल पे। और आज यदि आपके पास dish tv का एचडी सेटअप बॉक्स है और उसमें आपको LNB setup करना नहीं आता है और आपने नया बॉक्स लिया या फिर आप नया बॉक्स लगा रहे हैं, बहुत से ऐसे जो होते हैं इंस्टॉलेशन, उनको बहुत सी कंफ्यूजन होती है कि उनको यदि वीडियोकॉन और dish tv जो है तो दोनों एक ही मर्ज हो गए हैं, तो उसमें समस्या ये होती है यदि वो dish tv के signal में सेट करते हैं और वीडियोकॉन की टीपी डली रहती है तो उनका जो चैनल्स होते हैं तो कुछ चैनल्स चलते हैं और कुछ चैनल्स नहीं चलते हैं। और यदि वो वीडियोकॉन में सेट करके dish tv का signal सेट करते हैं और इसके बाद चलाते हैं तो उसमें भी ऐसी समस्या होती है कि नो signal करके बताता है या फिर कुछ के चैनल्स आएंगे नहीं आएंगे। तो उसको कैसे सही करना है, कैसे टीपी डालनी है, कैसे बनाना है, उसकी जानकारी मैं आपको पूरी दूंगा। यदि आपके पास नया बॉक्स है और dish tv का नया बॉक्स इंस्टॉलेशन कर रहे हैं या फिर लगा रहे हैं तो उसमें समस्या आपको बहुत ही कॉमन है और उसको आप बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं, क्योंकि dish tv और वीडियोकॉन दोनों साथ होने के कारण उनकी जो टीपियाँ हैं और जो सैटेलाइट है दोनों एक ही में चल जाती हैं या फिर अलग अलग चलाना चाहते हैं तो अलग अलग चल जाती है, क्योंकि साउथ का अलग हो गया और इसका अलग हो गया है, तो जिसके कारण से आपको समस्या होगी और ये बनी रहती है। तो सबसे पहले आपको करना कैसे, setup करना है, सब कुछ कैसे बनाना है, आपको इस वीडियो पे मैं बताऊंगा। तो वीडियो पे बने रहें और देखते जाएं कि कैसे आप उसको सही कर सकते हैं और उसको बनाना है आपको। तो देख सकते हैं मेरे पास dish tv का नया बॉक्स है और इसका रिमोट कुछ इस तरह से दिखता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों कंपनी का नाम लोगो डला रहता है और रिमोट ही कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। तो आपको करना क्या है, अपने रिमोट से मेनू का बटन प्रेस करना है। जैसे ही आप मेनू का बटन प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर चैनल्स मिल जाता है, एक्टिव सर्विस मिल जाता है, टीवी गाइड्स मिल जाता है, माई रिकॉर्डिंग मिल जाता है, माई dish tv मिल जाता है और हेल्प का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं पहला आता है चैनल्स आता है, सेकंड आता है एक्टिव गाइड आता है, टीवी गाइड्स आता है, माई रिकॉर्डिंग आता है, माई dish tv और हेल्प का ऑप्शन आता है। तो आपको इसमें करना क्या है कि सबसे पहले जब आप signal सेट करते हैं dish tv में तो आपको सबसे पहले आपको आ जाना है माई dish tv में आना है। और जैसे ही माई dish tv में आप आएंगे तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं माई dish tv में आने के बाद इतने ऑप्शन मिलते हैं और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा टूल्स का ऑप्शन मिल जाएगा। टूल्स में जब क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर इतने ऑप्शन है। तो टूल्स में जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि LNB setup है, चैनल सर्च है और ट्रांसपोर्टर सेटिंग्स है और इसके बाद सॉफ्टवेयर अपडेट है और फैक्ट्री रिसेट है, आईएफएफ मॉडल है, नो आईसी मॉड्यूलर का ऑप्शन आपको मिलता है। तो आप देख सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, पहला ऑप्शन है आपका LNB setup करने का और दूसरा है ट्रांसपोर्टर सेटिंग करने का। ये दो चीज़ आपको मैं इस वीडियो पे बनाऊंगा बताऊंगा कि कैसे आपको इसको सही करना है और आपको इसको बनाना है। तो सबसे पहले चलते हैं आपको LNB setup पे। मैंने dish tv का अपना signal सेट कर दिया है और dish tv का टीपी क्या होती है, सिंबल रेट क्या होता है, उसके बारे में आपको इस वीडियो पे बनाऊंगा, क्योंकि जब मैं dish tv को सेट कर रहा तो मुझे भी ऐसी समस्या हुई, इस कारण से मैं इसकी वीडियो बना रहा हूँ। तो LNB setup में आपको ओके कर देना है। जब ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका कुछ इस तरह से ऑप्शन मिलता है एस ई एस एट करके, और इसके बाद आपको यूनिवर्सल एल मिलता है और डिश स्विच आपका वन हो गया। और इसमें आपको करना क्या क्या है, आपको प्रॉब्लम कब होगी, सबसे पहले अपने LNB setup को ओपन कर लेना अपने dish tv से, और इसके बाद आपके यहाँ पर यूनिवर्सल एनएलबी होगी तो यूनिवर्सल एनएलबी को चेंज करके आपको यूजर एनएलबी में सेलेक्ट कर लेना है। और जो dish tv की सिंपल फ्रीक्वेंसी हो गई और लो फ्रीक्वेंसी हाई फ्रीक्वेंसी तो देख सकते हैं संतानवे पचास डली हुई है, तो आपको भी संतानवे पचास डाल देना है। और एनएलबी फ्रीक्वेंसी जो हाई वाली है तो दस छः सौ आपको डालनी है, ठीक है। ये आप डालेंगे तभी आपका यहाँ पर signal आएगा, अन्यथा आपका signal एक भी नहीं आएगा। इसके बाद आपका डोस जो डिश स्विच है तो डिश स्विच आपको एक ही रखना है। यदि आपके पास मोनोब्लॉक एनएलबी है तो डिश स्विच को ऑफ कर सकते हैं, फिर उसको बंद कर सकते हैं। मेरे पास एक ही लगी हुई सिंगल एनएलबी का है, तो आपको यहाँ पर से सिर्फ डिश स्विच वन करके रखना है। फिर इसके बाद आपका यहाँ पर से जो है तो प्रायोरिटी कंट्रोल जो है तो तेरह वोल्ट और अठारह वोल्ट में है, तो इसको आपको चेंज नहीं करना है, ना डिसेबल करना है। यदि आप डिसेबल करेंगे तो आपका चैनल जो है तो पूरी तरह से प्रॉपर तरीके से नहीं चलेगा और ना ही आपका कोई भी चैनल्स आएगा। यदि अठारह वोल्ट में आप करते हैं तो कुछ चैनल्स आएंगे, यदि आप तेरह वोल्ट में करते हैं तो आपके कुछ चैनल्स आएंगे, पूरे चैनल्स आपको नहीं मिल पाएंगे। इसलिए आपको तेरह वोल्ट और अठारह वोल्ट में दोनों में करना पड़ेगा। जो एनएलबी में वोल्टेज जाता है वो प्रॉपर तरीके से दोनों वोल्ट हमको प्राप्त हो सकें। फिर इसके बाद आता है एनएलबी फ्रिक्वेंसी बैंड कंट्रोल। तो एनएलबी बैंड कंट्रोल में आप ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं कितने ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ पास आपको डिसेबल करने के लिए मिलता है, फिर इसके बाद बाईस के आता है, डिश स्विच आता है, फिर बारह वोल्ट अठारह वोल्ट आता है। तो हमको बाईस के को रखना है, इसको इसमें रखना है, ऑफ नहीं करना। फिर इसके बाद पावर एनएलबी जो होगी तो पावर एनएलबी क्या कहलाता है, जो एनएलबी में वोल्टेज जाता है बारह वोल्ट और अठारह वोल्ट जाएगा, तो इसको जब ऑन करके रखेंगे तभी उसमें जाएगा, वरना उसमें आपका signal नहीं जाएगा। फिर इसके बाद आपको यहाँ से सेव कर देना। सेव करने के बाद जब सेव कर देंगे तो आपको करना क्या है, यहाँ पर से ऐसा सेव हो जाएगा आपका। फिर सेव कर देंगे तो यहाँ पर से आपको प्लीज वेट करना है। इसके बाद आपको बैक कर देना है। सेव करने के बाद आपको क्या करना है, बैक करना है। बैक करने के बाद आप जैसे यहाँ पर से आएंगे ओके करेंगे तो आपका सेव हो जाएगा। यहाँ पर से आप अपने रिमोट से रेड वाली बटन को प्रेस करेंगे। जैसे ही प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पर signal क्वालिटी वगैरह सब कुछ बताने लगेगा। और signal क्वालिटी जैसे ही बताया आपको यहाँ पर से सर्च स्टार्ट में कर देना है और जो आपके चैनल्स होंगे वो प्रॉपर तरीके से आपके सभी चैनल्स मिल जाएंगे। और इस तरह से आप अपने dish tv का setup कर सकते हैं जो आपका चैनल्स का रहेगा, जो कि प्रॉपर तरीके से आपका चैनल्स चलने लगेगा। तो I hope कि वीडियो आपको समझ में आ गई होगी। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल्स पे पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना ऐसे लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। तो तब तक के लिए नमस्कार, मिलते हैं आपको अगले वीडियो पे।